अभी हम इस पार्टिकुलर वीडियो में जैसे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से लोकल होस्ट पब्लिक आपको डालना है। अब मैं क्विकली बता देता हूँ कि जब सेटअप हो चुका है तो दोबारा कैसे ओपन करेंगे। तो जब भी आप सिस्टम स्टार्ट करेंगे तो आपको, आ, आपको कुछ इस प्रकार से दिख रहा होगा, कुछ इस प्रकार से आइकन मिलेगा जिसमें जैम्प, जैम्प कंट्रोल होगा, जिसको, जिसको आपको क्लिक करना है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये रन होते होना चाहिए, ठीक है। इसको क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा और ये आपको ऑन करना है। इस, जो अभी जो है ना ये स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है, स्टार्ट का ऑप्शन आएगा, क्योंकि अभी रन हो रहा है तो स्टार्ट, स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है। तो आप जो है क्या कीजिएगा, स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो दोनों स्टार्ट हो जाएंगे, अपाची और माई एसक्यूएल दोनों ही स्टार्ट हो जाएंगे। एंड then जैसे स्टार्ट हो गए आप आराम से यूज कीजिए यहाँ पे। और कोई एक ब्राउज़र में नहीं, कोई भी ब्राउज़र में आप इस लिंक को डाल के यूज कर सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा क्रोम में यूज कर सकते हैं कहीं, ओके। तो अब इसका शॉर्टकट भी बना सकते हैं, शॉर्टकट बनाकर आप सिस्टम में भी रख सकते हैं। तो जिस पे शॉर्टकट बनाने के बाद क्या होगा ना, उस पर क्लिक करेंगे वो खुल जाएगा अपने आप, तो ये सही होता है। अदरवाइज़ आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, जो कि ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है। लोकल हो जैसे वेबसाइट कैसे डालते हैं WorldGyan डॉट कॉम, वैसे ही यहाँ पे लोकल होस्ट डाल दीजिए, that's it, local host slash public. तो आपको पहला स्टेप क्या करना है, जैम्प इंस्टॉल करना है। ये नहीं तो काम नहीं करेगा। पहला स्टेप जैम्प को स्टार्ट करना है, दोनों सर्वर स्टार्ट होने चाहिए तब ये काम करेगा, अदरवाइज़ ये काम नहीं करेगा, ठीक है। स्टार्ट करने के बाद जो है आप लोकल होस्ट स्लैश पब्लिक डालिएगा, दैट्स इट, ऐसे कुछ इस प्रकार से, और इस प्रकार से फाइल आएगा। अभी फिलहाल लॉगिन है तो डायरेक्टली होम पेज पे आ गया, अदरवाइज लॉगिन एंड लॉगिन का ऑप्शन आता है, रजिस्टर एंड लॉगिन। आप रजिस्टर भी कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड करूंगा कि आप सुपर यूजर से आप लॉगिन कीजिए, ताकि ये पहले से बना बनाया है। अदरवाइज अगर आप सेटअप करना चाहते हैं, आप कर, करना कर सकते हैं तो भी कर सकते हैं, बिकॉज आपके पास प्रोजेक्ट फाइल है, आपके पास डेटाबेस है, तो आप जो मर्जी कर सकते हैं, ओके। बट हाँ, उसके लिए थोड़ा सा टेक्निकल आना चाहिए, तो दैट्स वाई मैं रिकमेंड करूँगा कि आप यूज कीजिए जो मैं आपको बताया। और कुछ इस प्रकार से आप जो है इंटरफेस यूज कर सकते हैं, बहुत ही आसान है यूज करना। और अगर किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम अगर देखने को मिलता है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जो है मेंटेनेंस प्लान लीजिए, बिकॉज ताकि जो है स्मूथली जो है रन होता रहे। मेरे पास करेंटली दो टाइप के मेंटेनेंस प्लान है, जो कि करेंट, पहला तो ये ये है कि करंट फीचर जो भी मौजूद है वो रबस्ट और सक्सेसफुली स्मूथली चलना चाहिए, उसमें हर एक प्रकार के अपडेट दिए जाएंगे। और दूसरा कि कोई एडिशनल अगर फीचर्स आते हैं वो भी आपको दिए जाएगा विथ इसके साथ साथ उसका भी मेंटेनेंस दिया जाएगा। तो फ़िलहाल हमारे पास दो प्लान है, आप उसके लिए कांटेक्ट कर सकते हैं जो कि सही होगा और आपके सॉफ्टवेयर के Garage Management के सॉफ्टवेयर के नीड को बड़े आसानी से आप पूरा कर सकते हैं।
सो, आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं एंड uh, आप जो है रबस्ट बहुत ही स्केलेबल प्रोजेक्ट है। ओके, तो उसमें नए फीचर को ऐड करना ये बहुत आसान है। So definitely you can do whole lots of thing. आप इसे वेबसाइट भी लॉन्च कर सकते हैं, मीन्स आपका डोमेन नेम रहेगा। जैसे जैसे मैं बताऊं तो मेरा है WorldGyan डॉट कॉम, तो WorldGyan डॉट कॉम स्लैश जो है Garage Management ऐसे करके डाल सकते हैं। तो आप भी करना चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं, मीन्स इसको होस्ट भी कर सकते हैं। सेटअप सिमिलर ही है, सेटअप में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जस्ट मैंने जो पिछले वीडियो में सेटअप के बारे में बताया था वही सेटअप वहाँ भी है, थोड़ा सा बस डिफरेंस है। ओके, सो आई होप कि आपको समझ में आ चुका है। अगेन सेटअप को के लिए मैं क्विक रिमाइंड बता देता हूँ, बिकॉज लास्ट वीडियो बहुत लंबा हो चुका था क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ में आपको बताया था। तो सबसे पहले आप डाउनलोड कीजिएगा प्रोजेक्ट के फाइल को। डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से ये मिलेगा, इस प्रकार के फोल्डर मिलेगा, Garage Management G M S twenty twenty four. इसको एक्सट्रैक्ट कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से मिलेगा। इसमें क्या करना है, आपको जैम्प इंस्टॉल करना है। जैम्प इंस्टॉल करने के बाद जो है इसको सर्वर को स्टार्ट करना है। सर्वर को स्टार्ट करना है, दोबारा से कभी भी लैपटॉप ऑफ हो जाएगा और ऑन करेंगे तो भी इसको स्टार्ट करना है, ये स्टॉप नहीं करना है। ओके, तो ऐसा होना चाहिए। दूसरा ये हो गया जैम्प सेटअप। देन आपको क्या करना है, local host P H P my admin type करना है। ठीक है, local host P H P my admin. उस local host P H P my admin डालने के बाद P H P my admin, उसके बाद आपको न्यू पे क्लिक करना है और डेटाबेस क्रिएट करना है। उसका कोई भी नेम दे सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे जी एम एस दिया था, तो आपको आपको जो मर्जी वो दे सकते हैं, WorldGyan भी दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे देकर क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के बाद आपको इंपोर्ट का ऑप्शन आएगा। इंपोर्ट में आकर डेटाबेस को इंपोर्ट करेंगे तो डेटाबेस में मीन्स इन दो फाइलों को इंपोर्ट करेंगे। तो एक, एक है डेमो के लिए, टेस्टिंग के लिए, कभी-कभी फर्स्ट टाइम यूज करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए मैं डेमो के लिए कुछ पहले से फील्ड डेटा आपको दे दिया। दूसरा, जब ये आपको समझ में आ जाएगा, हालांकि ऐसे भी समझ में आ जाएगा, तो फिर आप इसमें जो मेन डेटा है गैरेज से रिलेटेड डेटा वो नहीं रहेगा यहाँ पे, जो कि आप इसको इंपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसको इंपोर्ट करके इंपोर्ट करने के बाद डेटाबेस तो डन हो गया। फिर आपको क्या करना है, आपको ये वाला फाइल को पेस्ट कर देना है। इसके अंदर के जो भी कंटेंट अवेलेबल हैं जो एक्सट्रैक्ट किए थे उसको पेस्ट कर देना है। सी के अंदर जैम्प आपको मिलेगा। ठीक है, मीन्स जैम्प जहाँ भी डाउनलोड होगा ना वहाँ पे एच डी डॉक्स के अंदर आना है। कभी-कभी आप सी में भी कर सकते हैं, स्पेस नहीं है तो वो भी पॉसिबल है। तो यहाँ पे आए और इसमें पेस्ट कर दिए। इसमें पहले से जो चीज़ रहेंगे उसको सबको डिलीट करना है और आपके प्रोजेक्ट फाइल को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद डॉट ई एन वी फाइल को ओपन करना है और यहाँ पे ऐप नेम के जगह पे अपने ब्रांड का नेम डाल दीजिए एंड डेटाबेस का नेम जी एम एस डाल दीजिए। G M S of course जो नेम आ, ये मैचिंग होना चाहिए इससे। जैसे यहाँ पे जीएमएस है तो वो मैं जीएमएस डाल दिया। ओके, जीएमएस डाल दीजिए, root, user name root, by default name root होता है और पासवर्ड नल, बस इतना रहेगा। सर्वर पे डालेंगे तो ये सारे डिटेल वहाँ पे फिलअप करने पड़ते हैं, यहाँ पे लोकल में नहीं करने पड़ते। लोकल में root, password null, that's it. अब हम क्या करेंगे, आ, बस हमारा ये सेटअप हो चुका है और अब हम सिंपल जाएंगे और लोकल होस्ट, लोकल होस्ट डालें, लोकल होस्ट स्लैश पब्लिक डालेंगे। दैट्स इट, हमारा प्रोजेक्ट रन हो गया। और आपको ये वाला पासवर्ड से आप कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये WorldGyan dot com complete garage management software. तो यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ यूज़र नेम है, पासवर्ड है, ये आप डाल सकते हैं। हालांकि ये डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं और काम कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बट चेंज करने आप खुद से ट्राई कर सकते हैं। मल्टी यूज़र में जाकर आप ऐड यूज़र, यूज़र लिस्ट, तो यहाँ पे पासवर्ड सिलेक्शन का ऑप्शन आ सकता है, एडमिन समथिंग। जो जैसे मैं यहाँ पे मेरा नाम है आशुतोष कुमार चौबे और यहाँ पे admin at the rate admin dot com, super admin role है हमारा। एंड uh, मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद uh, यहाँ पे शायद पासवर्ड का ऑप्शन आएगा, या ये देखिए पासवर्ड है, अब रीसेट कर सकते हैं। मैं हिंट्स में सेम ही दे दिया, समटाइम्स यूज़फुल होता है अगर आप भूल गए तो। तो कुछ इस प्रकार से आप सेटअप कर सकते हैं। आई होप कि आपको समझ में आ, आ गया और मैं रिकमेंड करूंगा कि सॉफ्टवेयर को परचेस कीजिए, बहुत ही रबस्ट और ब्यूटीफुल है, यूज़र इंटरफेस बहुत ही सही है और मेंटेनेंस मीन्स आपके पास बेसिकली हमारे पास तीन प्लान हैं। एक तो ये है कि आप प्रोजेक्ट को यूज कर लीजिए, जिसमें अगर मेंटेनेंस चाहिए तो अलग से चार्जेस लगेगा, कुछ भी फीचर यूज करना चाहते हैं, कुछ भी चेंजेस करवाना चाहते हैं तो एडिशनल चार्जेस लगेगा। तो दैट्स इट. ये जनरली um, लोग बहुत लंबे समय से यूज कर रहे हैं और किसी प्रकार का कोई इशूज़ देखने को नहीं मिला अभी तक। ओके, बहुत ही रबस्ट और फुल्ली टेस्टेड है, तो आई डोंट थिंक कि इसमें कोई इशू होगा, बट फिर भी अगर कुछ अगर होता है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you for watching this video, have a nice day.